हेलो दोस्तों, I hope everybody is doing fine nowadays. Although it's not as much good time, but still हमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई सकारात्मक दृष्टिकोण इसमें लेके आगे बढ़ना होगा और बहुत ज़रूरी है, है ना। हम आ, कुछ सीख सकते हैं, ये समय बहुत अच्छा है सीखने के लिए। कई बार हम समय नहीं निकाल पाते हैं चीज़ों के लिए और हमारे दिमाग में रहता है कि मेरा सपना ये है कि मैं ये सीखूं या ये करूं, तो आप क्यों ना उस सपने की तरफ अपना प्रयास अभी बढ़ाएं, है ना। और विद्या या स्किल एक ऐसी चीज़ है जो आपको हमेशा खुश करती रहेगी, क्योंकि जो विद्या आपके पास है, जो ज्ञान आपके पास है, आप वही हैं, है ना। आपको उसी नज़रिए से देखा जाता है समाज में। तो क्यों ना हम कोई स्किल को अपनाएं। आपको लगता है कि हमें कुकिंग सीखनी है, आपको लगता है कि हमें आ, कोई आर्ट्स का कोई फील्ड explore करना है, हमें लगता है कि नहीं हमें साइंस के बारे में कुछ सीखना है, तो ये सबसे अच्छा समय है। हम इन चीज़ों को समय देना स्टार्ट करें, आप Reading में इन्वॉल्व हों, क्योंकि बहुत कुछ ऐसा है, बहुत कुछ क्या, हमें तो बहुत बहुत थोड़ा सा मात्र भर आता है, लेश मात्र, बाकी संसार तो बहुत सारी चीज़ों से भरा पड़ा है। तो हम कोई ना कोई एक डायमेंशन पकड़ें और उस डायमेंशन में खुद को स्ट्रांग बनाएं, है ना। क्योंकि और आप देखिए, विद्या को हमारे शास्त्रों में भी बहुत उच्च दर्जा दिया है। और यहाँ विद्या का मतलब एक particular, I am not talking about any kind of study, कुछ भी हो सकता है। आपको कुकिंग करना है आप कुकिंग करो, आपको कोडिंग सीखना है आप कोडिंग सीखो, है ना। जहाँ आपका इंटरेस्ट है आप वहाँ लगिए, क्योंकि कहा गया है न चोरहार्यं न च राजहार्यं न भ्रातृभाज्यं न न च भारकारी, व्यये कृते वर्धते एव नित्यं विद्याधनं सर्वधन प्रधानम। ना तो इसको चोर ले जा सकते हैं, ना राजा इसे ले सकता है, ना भाइयों में ये चीज़ बट सकती है, ना इसका कोई भार लगता है। इनफैक्ट हमें कोई चीज़ सीख जाते हैं तो हमारा तो भार हल्का हो जाता है, है ना। तो क्यों ना हम उस दिशा में प्रयास करें कि इसको जितना खर्च करेंगे उतना ज़्यादा बढ़ेगा। तो हम सीखें और सिखाएं। और इस सीखने सिखाने पे ही एक उर्दू की नज़्म भी है, जैसे आप ज्ञान को ना इल्म बोलते हो, इल्म बोला जाता है Sanskrit में, उर्दू में, तो इल्म, तो वो नज़्म क्या कहती है, सआदत सियादत इबादत है इल्म। सआदत मतलब होता है नेकी, है ना, ईमानदारी। सियादत होता है लीडरशिप, और इबादत आपको पता ही है। तो सादत सियादत इबादत है इल्म, दौलत है, हुकूमत है, ताकत है इल्म। इल्म मतलब ज्ञान की वैल्यू बताई है कि कितनी ज़ोरदार चीज़ है जो इल्म है, जो ज्ञान है, वो बहुत काम की चीज़। ये पूछो किसी मर्द ए मुख्तार से, कलम तेज चलती है तलवार से। ये मर्द ए मुख्तार का मतलब है Free man. Free man बोल दो या बोल दो एक एक्सप्लोरर, फिलोसोफर, जो भी आपको बोलना है, जिसको ज्ञान की भूख है, है ना। तो ये पूछो किसी मर्द मुख्तार से, कलम तेज चलती है तलवार से, तो दिल में भरो इल्म का माल औजर। जर मतलब जेवर, तो ज्ञान रूपी जेवर को है अपने हृदय में, अपने दिल में भरो। ना कारू का खतरा, ना चोरों का डर, ना कोई चोर उसे ले जा सकता है और किसी प्रकार का उससे कोई खतरा भी नहीं है। और फिर इस तरीके से हमने इल्म को पूरा, ज्ञान को जो है अच्छे से समझाया है। जो सीखा है सिखाते चलो, दिए से दिया जलाते चलो। जय हिंद। तो दोस्तों अभी अपने को ध्यान देना है फिर से, हमें कुछ ना कुछ सीखने में, पढ़ने में समय देना है, जिससे हमारा मेंटल बैलेंस बना रहे। चलते हैं, फिर मिलते हैं।